Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए बात करेंगे केमिकल सेक्टर के एक ऐसे स्टॉक की, भाई इसको रडार में रखना भूलना मत, कभी भी बड़ा धमाका करेगा और माला माल करेगा। लेकिन रिस्क कितना है ये आपके मन में क्वेश्चन जरूर आ रहा होगा। पिछले कुछ महीनों से जरूर इसको रडार में रखे हुए हैं, लेकिन वो बड़ा धमाका अभी आया नहीं है। चलिए बात करते हैं स्टॉक की डिटेल में। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और टेक्निकल एनालिसिस अगर आपको सीखनी है तो आप मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हो ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। तो मेघमानी ऑर्गेनिक्स लिमिटेड की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं। ये कंपनी आपको यकीन नहीं होगा, लेकिन ये सच्चाई है कि जो स्पेशलिटी केमिकल के स्टॉक होते हैं ना, वो एक सेक्टर में नहीं बल्कि मल्टीपल सेक्टर के लिए ऑपरेट करते हैं। देखिए ink, plastic, paint, textile, leather, rubber. आप कहोगे यार ये तो भाई बहुत ही जबरदस्त तरीके से अलग अलग सेगमेंट के पिगमेंटेशन के ऊपर काम करता है, पिगमेंटेशन वाला केमिकल बनाता है। अब आप कहोगे मजेदार है भाई। देखिए मार्केट कैपिटलाइजेशन 2000 करोड़ का। जब भी मैं आपके लिए स्टॉक लेके आता हूँ, ऐसे छुपे छुपे स्टॉक आपके लिए लेके आता हूँ, आप कहोगे भाई कहाँ से ढूंढ के निकालते हो उन स्टॉक को। देखिए ये कंपनीज अपने आप में मैं कहूँगा बहुत बड़ी कंपनीज हैं, लेकिन अगर आप इनको इनके बिजनेस के अलावा बाकी बिजनेस से कंपेयर करोगे तो आपको छोटी लगेंगी, लेकिन इनके बिजनेस में ये बहुत इंपॉर्टेंट कंपनीज है और बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही हैं। और स्पेशलिटी केमिकल सेक्टर में आपको पता है क्या निकलते हैं, मल्टी बैगर। अब देखिए बहुत सारे पेस्टिसाइड यानी कि क्रॉप प्रोटेक्शन केमिकल में भी काम करता है, इंसेक्टिसाइड्स में भी ये काम करता है। अब आप कहोगे भाई कहाँ, मेघमानी ऑर्गेनिक्स बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टॉक कंपनी के ऊपर हाँ 600 करोड़ का डेट है, जो कि एक नेगेटिव फैक्टर आपको जरूर लग रहा होगा, लेकिन इसकी प्रॉफिटेबिलिटी और इसका रेवेन्यू का ग्रोथ सब बहुत बेहतरीन। आप देखिए किस तरीके से 700 करोड़ से रेवेन्यू बढ़ता बढ़ता आज की डेट में 2000 करोड़ के पार चला गया। ये देखिए रेवेन्यू प्रॉफिटेबिलिटी को आप देख सकते हो, क्या ग्रोथ आपको देखने को मिल रहा है। आप कहोगे यार नंबर्स तो बहुत अच्छे हैं, इस स्टॉक के तो जेब में रख के संभाल लिया जाए तो मजा आ जाए। बट अगर रिटेल निवेशकों के पर्सपेक्टिव से देखोगे तो मात्र एक लाख रिटेल निवेशक इससे वाकिफ है, लेकिन परसेंटेज वाइज देखा जाए तो इन रिटेल निवेशकों के पास कितना 29% की हिस्सेदारी है। और ऐसे निवेशक जिन्होंने इसमें Investment कर रखी है और वो भी दो लाख से ज्यादा, ऐसे 37 लोग हैं जिन्होंने दो लाख से ज्यादा पैसा इसमें लगा रखा है। जरा सोचिए इस मेघमानी ऑर्गेनिक को। चलिए देखते हैं मेघमानी ऑर्गेनिक को। और उससे पहले देखिए हमारा मद्रास फर्टिलाइजर किस लेवल पे हमने इसको पकड़ा था, 28 के लेवल पे। दो दिन हो गया पर सर्किट लगते हुए। आप कहोगे यार ये तो बहुत ही बेहतरीन मौका था देखिए मद्रास फर्टिलाइजर, अब हाथ नहीं आया क्योंकि ये करेक्शन आई थी, इस करेक्शन के रेजोल्यूशन पे हमने इसके हमारी नज़र गई और हमने आपके लिए वीडियो क्रिएट किया। देखिए मद्रास फर्टिलाइजर, और उससे आगे अगर मैं देखूं ओलेक्ट्रा, कल ही वीडियो क्रिएट किया था ओलेक्ट्रा का, इंडिया का टेस्ला करके। देखिए बिल्कुल बेस पोजीशन बन रही थी, इसीलिए आपके लिए वीडियो क्रिएट किया। अब आज से ही अपर सर्किट लगना स्टार्ट हो गया। इससे पहले हमने इसका वीडियो 137 के लेवल पे क्रिएट किया था, क्या मजेदार रन दिया था। अभी अगला रन स्टार्ट हो रहा है, तो अगला रन बहुत ही जबरदस्त होने वाला है। क्या 280 तक जाएगा, चलिए देखते हैं। बट फिलहाल तो हम मेघमानी ऑर्गेनिक की बात करेंगे। मेघमानी ऑर्गेनिक कैसे भूल सकते हैं इस शेयर को, भूलना मत। मज़ेदार सिचुएशन तो अभी तैयार होगी जब मौका आएगा, जब ये स्टॉक देगा आपको रियल रन। अब मैं रियल रन आपको क्यों कह रहा हूं, जरा सिचुएशन देखिए आप। ये 2014-15 में इसमें तेजी आई। जैसे मैं आपको हमेशा कहता हूं ना, कभी भी किसी स्टॉक को इन्वेस्ट करना हो उसमें तो आप ट्रेंड को समझते होंगे। This is called up trend. Up trend is nothing just a series of higher high and higher low. मतलब जो आपका प्राइमरी मूव है वो बड़ा मूव है, जो सेकेंडरी मूव है वो छोटा मूव है, फिर प्राइमरी मूव, फिर सेकेंडरी मूव। तो आपको इन करेक्शंस को मैं कहूंगा जैसे ये करेक्शन रिजॉल्व होती है, एंट्री का मौका पूरा का पूरा प्राइमरी मूव कब्जा करके आप जेब में रख सकते हो। जैसे कि प्राइमरी मूव, सेकेंडरी मूव, यानी कि correction, resolution, stop loss, risk management, धमाका, और आपकी जेब में पैसा कितना गया, 50 से सीधे 130 रुपीज आपको हो गया। वाओ, मजा आ गया, बुकिंग डन। अब इस करेक्शन को अगर आप ओवरऑल पिक्चर को देखो, ये स्टॉक में धीरे धीरे ये करेक्शन रिजॉल्व होती है, ऑल टाइम वाली ये करेक्शन रिजॉल्व होती है, नो डाउट। लेकिन इस स्टॉक को हमने इन लेवल से स्टार्ट किया था पहले ट्रैक करना। आप देखिए किस तरीके से, क्योंकि बड़ी कैंडल के बाद छोटी कैंडल और पूरी की पूरी करेक्शन रिजोल्यूशन हो रही थी। लेकिन अगर पूरी पिक्चर को आप देखोगे तो एक बड़ी करेक्शन इन बिटवीन छोटे टाइम फ्रेम पे आप देखोगे तो ये भी आपको एक करेक्शन अच्छी वाली लगेगी। बट इतनी बड़ी रैली कोई स्टॉक थर्टी रुपीज के लेवल से नाइन्टी रुपीज के लेवल तक जाता है, क्या आपको कुछ टाइम उसमें करेक्शन के लिए लगेगा? डेफिनेटली लगेगा कि नहीं लगेगा? ये पूरी की पूरी पिछले तीन चार महीनों से हम इंतजार कर रहे हैं कब ये करेक्शन रिजॉल्व हो, लेकिन अब तक ये रिजॉल्व नहीं। जैसे ये करेक्शन इस लेवल को 90 के लेवल को पार करेगी तो आपको अगली रैली मिलने वाली है ऑलमोस्ट 120 से 130 की रेंज की। आपको ये देखिए, अब आपको यार ये 120 से 130 रेंज यहाँ से कितना परसेंटेज होगा गेन, तो देख सकते हो आप करंट लेवल के हिसाब से अगर मैं गेन का परसेंटेज देखूं तो ये देखिए आप, मतलब कम से कम 40% का आपको यार मजेदार। अगर कुछ महीने आपको इंतजार करना पड़े उसके बावजूद आपको 40% का गेन मिल जाए तो मजा है कि नहीं है। अब रिस्क मैनेजमेंट की बात करते हैं तो इन रेंजेस में देखिए ये पूरा का पूरा ऐसा लग रहा है एक्युमुलेशन चल रहा है और कभी भी बड़ा धमाका होगा तो सीधे आपका टारगेट हिट 120 से 130 की रेंज का। अब आप कहोगे यार 130 नहीं गया 125 भी गया। देखिए कुछ भी हो सकता है अगली करेक्शन, क्योंकि जब अगली ये रैली आएगी ना, फिर जो आपको करेक्शन देखने को मिलेगी तो फिर वो करेक्शन वो आपके लिए एक अलग अपॉर्चुनिटी होगी, अलग तरीके की अपॉर्चुनिटी। लेकिन यहाँ पे स्टॉक में जो मुझे अच्छी बात लग रही है ना, ये देखिए पूरा का पूरा हाई मोमेंटम एरिया में अभी कंसोलिडेट कर रहा है और एक हायर लो आरएसआई में भी इसने बना के दिया है। अब, अब इसको छोटे टाइम फ्रेम पे देखते हैं और समझने की कोशिश करते हैं क्या कुछ चल रहा है। छोटा टाइम फ्रेम यानी कि वीकली। सबसे पहले मैं आपको ये बताता हूं कि हमेशा अपने गोल को समझो। अगर आपने अपने गोल को नहीं समझा तो होता क्या है, आप फंस जाते हो, और आप जब फंसते हो तो फिर ये जो छोटी-छोटी करेक्शंस आती है ना, इन पे आप सोचते हो यार इनको बेच देते हैं, समझ रहे हो, क्योंकि आपका गोल डिसाइडेड नहीं है। जैसे कि स्टॉक में हम जो गोल लेके चल रहे हैं वो मंथली के करेक्शन, इसको हम मंथली के करेक्शन समझ के चल रहे हैं कि ये रिजॉल्व होगी तब ये अगला टारगेट आएगा। अब देखिए इसमें ये देख रहे हो आप, ये डिमांड एरियाज हैं, ये डिमांड एरिया जो है बढ़ते जा रहे हैं। देखिए पहले यहां तक था, फिर यहां तक, फिर यहां तक, फिर यहां तक, और वीकली पे 200 बहुत बेहतरीन सपोर्ट 200 के पार गया। देखिए अब ये लेवल पार होना इंपॉर्टेंट है। और अगर मैं देखूं इसी वीक में फिर से ये लेवल पार होने की पूरी कोशिश हुई, और फिर मैं कहूंगा कि ये लेवल पार होने के बाद, क्योंकि इंपॉर्टेंट ब्रेकआउट का लेवल है, तो आपको pull back kind of situation भी देखने को मिल सकती है, जो आपको एक अलग तरीके की अपॉर्चुनिटी होगी। देखिए इस तरीके से ये पुल बैक, तो this will be your next opportunity. और कई लोग इसको धीरे धीरे करके अकुमुलेट जरूर कर रहे होंगे इन बॉटम रेंजेस के आसपास कि भैया खरीदते रहो, जमा करते रहो, क्योंकि मंथली आपका टारगेट है। जैसे मैंने आपको कहा था ना कि छोटे टाइम फ्रेम पे आपको ये भी एक बढ़िया करेक्शन देखने को मिलेगी। आप देखिए ये करेक्शन, ये रिजॉल्व हुई वीकली की ये करेक्शन थी और क्या रैली दी, दी कि नहीं दी देखिए। लेकिन इन बिटवीन अगर आप छोटे टाइम फ्रेम पे जाओगे तो ऐसी तरीके की स्ट्रक्चर आपको देखने को मिल सकता है। चलिए ये देखिए इस वीक का बहुत इंप्रेसिव वॉल्यूम है और कहीं ना कहीं ये लेवल पार होगा तो आपके लिए बढ़िया अपॉर्चुनिटी बनेगी। और पिछले कुछ टाइम में बहुत ही ज़बरदस्त वॉल्यूम्स हमें देखने को मिले थे। और इससे पहले अगर मैं देखूं यहाँ पे 8 फरवरी वाले वीक में जैसी पीक पे गया तो सेलिंग भी हुई थी। देखिए यहाँ पे तो प्रॉफिट बुकिंग भी जरूर, क्योंकि प्रॉफिट बुकिंग होगी, हैंड्स एक्सचेंज होंगे, तभी आपके लिए जो है तैयारी होगी नए बायर्स की। फिलहाल आप देखिए थर्सडे के बाद वॉल्यूम के बाद एक छोटी कैंडल बनती हुई दिख रही है, बड़ी कैंडल के बाद छोटी कैंडल, वाओ। और ये ब्रेकआउट के लिए बहुत बढ़िया वॉल्यूम। तो मंडे मैं कहूंगा तैयार रहना, ये लेवल ब्रेक होगा तो आपको मौका, मैं कहूंगा उसके बाद कहाँ जाएगा शेयर। तो ओवरऑल हमने यहाँ पे मेघमानी ऑर्गेनिक्स को देखने की कोशिश करी, समझने की कोशिश करी। पीक लेवल पे प्राइस रिजेक्शन यहाँ पे एक बार हमें पहले भी देखने को मिला है, तो थोड़ा सा मैं कहूँगा यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग जरूर देखने को मिली थी इन लेवल्स पे।
लेकिन इस बार की बाइंग जो हुई है वो इस टावर से कहीं ज्यादा बड़ी है। और ओवरऑल डिमांड को आप देख सकते हो, ये देखिए 65 का लेवल, उसके बाद फिर ऊपर गया 70 का लेवल, अभी रिसेंटली देखिए 76 का लेवल, यानी कि डिमांड जो है आप देख रहे हो कि बढ़ते जा रही है, ऊपर जाती जा रही है। That is a good sign about Meghmani Organics. तो हमने वीकली देखा, हमने डेली देखा और मंथली के करेक्शन को समझने की कोशिश करी। साथ में हमने ओलेक्ट्रा और हमने यहाँ पे मद्रास फर्टिलाइजर को भी देखा, जो आपको हम ऑलरेडी अपडेट कर चुके हैं। तो उम्मीद करता हूं आपको सीखने को बहुत कुछ है। और अगर रिस्क मैनेजमेंट की भी बात करो मेघमानी में, तो सब कुछ आपके गोल के बेसिस पे होगा, क्योंकि मंथली करेक्शन है तो डीप स्टॉप लॉस आपका होगा, क्वांटिटी के जो है वो कम होती है। के हिसाब से जब आप चलते हो तो आपका रिस्क जो है वो आपकी पोजीशन साइजिंग आपके रिस्क के हिसाब से कम हो जाती है। आप देख रहे हो ये मंथली चार्ट पे कैसे ये करेक्शन रिजॉल्व हुई, और जब ये पूरा का पूरा करेक्शन रिजॉल्व हुआ तो ये देखिए ये कितना बड़ा वॉल्यूम बना। तो दैट इज इंप्रेसिव साइन जो आप देख सकते हो कि किस तरीके से स्टॉक में मूवमेंट आ रहा है। तो ओवरऑल देखिए पिक्चर ये है और इस करेक्शन का डीप स्टॉप लॉस आपके लिए अवेलेबल है। तो फिलहाल मैं वाइंड अप करता हूं इस वीडियो को, उम्मीद करता हूं आपको समझ में जरूर आएगा। वीडियो अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, साथ के साथ बेल आइकन को प्रेस कर ले जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। Thank you, thank you for watching the video.